तो टैक्स और वेल्ड में आपका स्वागत हैं मैं हिमान्शे कुमार और आज की साम की फानेल्सल न्यूस के साथ तो सबसे पहले बात करते हैं मार्केट की तो मार्केट ने अगर आपने देखा तो आज मार्केट ने तो कमाल कर दिया RBI के अनॉसमेंट के बाब स्टार्टिंग में तो मार्केट खुला 1000 पॉइंट के आसपास बैंक निफ्टी था निफ्टी भी अच्छा खासा 300 पॉइंट के उपर था जैसे जैसे अनॉसमेंट होने लगी RBI के थोड़ा सा उनका पता नहीं थोड़ी रुजान अच्छे नहीं थे क्या थे लेकिन उसके बाद मार्केट ने जबरदस्ट बाउंस पैग किया Sensex 986 पॉइंट उपर रहा 31,588 पे बंद हुआ निफ्टी 926 पे 273 पॉइंट उपर रहा यानि अगर हम आच्छी बात करें तो आप क्या सकते कि RBI ने एक अच्छा खासा रहात पैकेज दिया है मार्केट को, बैंकिंग को, इंडस्ट्री को और बहुत ही डंग से ये कहने की कोशिस की है कि लैंडिंग के रेट्स को हम कम करते हैं तो वो सारी बाते हम बात करते हैं सबसे पहले आज जब RBI के गवर्नर साहब आएं उन्होंने ये बात पहले क्लियर की कि जो हमारा ग्रोथ है बेस पॉइंट से कम कर दिया यानि एक उसके लेंडिंग कोस्ट भी कम कर दी है अब बात करते हैं रैपो रेट की रैपो रेट को भी पोइंट कर दिया गया ε whoaidd ho कर दिया गया यानी हर तरफ कहीं फाड़स इन्स्टुशन को रहाद देने की कोसिस की गई कहीं liquidity को pump करने की कोशिस की गए इसके लाँ उन्होंने ये भी कहा कि जो corporates हैं उनको direct funding करने की कोशिस की जाएगे जो कि सीधा करेगा और state भी state को भी हम उसी हिसाब से funding करेंगे यानि RBI का जो package था बहुत ही धंका था और market ने उस package को पसंद किया otherwise ये market उपर नहीं जाता नीचे की तरह विक्वाली करता लेकिन कल USP market उपर था तो कह सकते हैं कि उसका भी थोड़ा बहुत impact था और उसकी वज़ा से भी वहाँ पर अच्छी कह सकते हैं विक्वाली हुई थी कल ट्रंप ने वहाँ पर जो announcement किया उसके बाद market ने काफी अच्छा response किया यानि कहीं न कहीं हमारी इंडियन market को भी US market से influence रहता है तो ये इसके अलामा उन्होंने बहुत तरह की बाते की RBI ने और बहुत तरह का package announcement किया जिससे कि ये आप कह सकते कि अच्छा positive start था खेर अब बात करते हैं उसके अलामा और भी market से related information की उबर ने medilife से type किया है 5 city के लिए जहां पे जो medicine है उसके delivery की जा सके online का business करनाटका ने कहा है कि online पे पूरा focus रहेंगा पूरी industry जो पूरा state है उसको online पे ही रखने की courses की जाएगे इधर amazon ने कहा है कि बहुत तरह की चीज़े हैं कि जैसे कि अभी domino's में कांट हुआ है delivery को लेके तो उन्होंने ये कहा है कि hygiene को ध्यान रखा जाएगा पूरी तरह से क्योंकि 20 तारीक बाद हो सकता है कि flip card amazon अलग अलग तरह की चीज़ें करने की कोशिस करें और वो delivery में hygiene को maintain करने की कोशिस की जाएगे इसके अलग हम अगर बात करें तो जूम को लेके MHA ने कहा है कि ये जो आप है वो सेफ नहीं है उसको advisory कल भी government ने जारी की थी बट MHA ने जारी कर दिया इधर SpaceX और Google ने उसकी use पे बैन लगा दिया है क्योंकि अभी कुछ ख़बर आ रही थी कि जो dark wave है वहाँ पे जूम के काफी content बिक रहे हैं बहुत महेंगे बिक रहे हैं इधर SBI ने कहा है कि GDP रहेगा इंडिया का वो 1.1 रहेगा फैनेंसी लिए 21 के लिए जिसको औरड़ी मुझे लगता है कि RBI के गौर्णर ने इस चीज़ को वहीं पे कहा भी था इधर NBSP की liquidity को ध्यान में रखने के लिए RBI ने आज कहा कि आप अपने borrowing को अपने हिसाब से classified कर सकते हैं मतलब NPA category में डालने ना डाले उसके लिए कुछ relaxation जो दी गई थी वो NBFC को भी कहा गया कि आप उसी relaxation का फाइदा उठा सकते हैं कोई problem नहीं है इसके अलामा अगर हम बात करें तो market को बहुत तरह की रियायत देनी की कोशिस की जा रहे है जिसमें अभी कुछ NCDs भी Tata ने और Mahindra ने NCDs से पैसे भी पैसे भी उठाए हैं तो एक तरह का वहाँ भी आप देख रहे हैं कि अलग-अलग तरह की चीज़े चल रही है इधर पेट्रॉल के कंजम्शन में लगवग 60% की गिरावाट है यह पेट्रॉल डिजर पेट्रॉल में और इसको भी लेके Market आप क्या सकते हैं कि Market में कंजम्शन नहीं है सारे Industry बंद है सारा Tour Operation जो की ख्लाइट्स में यूज होते हैं हर जगा बंद है उसकी बज़़ा से भी जो Crude Whale है उसकी कंजम्शन काफी कम है और इधर रसिया और चाइना के वी डिल जो चल रही है उसमें भी वो काफी bear limit production पहला चुके हैं, agreement हो चुका है तो अब देखते हैं कि market का reaction किस तरफ रहता है लेकिन अभी तक आज जो market था हो काफी green रहा और पूरी जो market में especially जो banking sector था उनको ये चीज़े काफी फसंद है तो खेर आज के लिए इतना ही हम फिर से अपने financial news के साथ मंडे को आपसे मिलेंगे अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो share subscribe करना ना भूले हम OTT platform पे भी हैं आप हमें वहाँ भी देख सकते हैं और app store google में जाके डाउनलोड करके google play store से भी आप हमें देख सकते हैं तो आज के लिए इतना ही मैं ही मांची कुमार बहुत बहुत धन्यवाद तैंक यू